Hello students, myself Manoj Sharma, team botany CLC Sikar. Test series का पेपर बेटा आज का topic photosynthesis and plant growth and regulators. Plant growth regulators यानी कि पीजीआरस या अपन हार्मोन्स बात करें उनकी, और फोटोसिंथेसिस की अपन क्या कर रहे हैं बात कर रहे हैं। 45 क्वेश्चंस। I think आपका पेपर बहुत अच्छा हुआ होगा, फिर भी कोई दिक्कत है, छोटे मोटे कोई डाउट है तो बेटा अपन क्या है सॉल्यूशन के माध्यम से इसको अपन क्या कर लेते हैं सॉल्व। बढ़ते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखो फर्स्ट क्वेश्चन में आप क्या कहोगे बेटा, विच पेयर is आपके रॉन्गली मैच्ड, यानी कि कौन सा पेयर जो है वो आपके क्या कर रखा है रॉन्गली आपके क्या है मैच है। ठीक है, पहला आपके दे रखा है सी थ्री प्लांट, और सी थ्री प्लांट में आपको क्या रखा है क्या मेज ना, मेज जो है वो आपके सी थ्री प्लांट नहीं है, तो आपके मेज जो है वो आपके क्या है सी फोर प्लांट है। तो यहाँ फर्स्ट जो है वो ये आपके क्या हो गया रॉन्ग हो गया। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है chlorophyll molecules are green in colour because they, chlorophyll अणु हरे रंग के होते हैं, क्यों होते हैं भाई? क्लोरोफिल हरा रंग का है, क्यों होगा? क्योंकि रिफ्लेक्ट करेगा आपके किसको, ग्रीन लाइट को। तो आप क्या कहोगे रिफ्लेक्ट ग्रीन लाइट, यानी कि आपके क्या है हरे प्रकाश को आपके क्या करते हैं रिफ्लेक्ट करते हैं, यानी कि आपके क्या करते हैं परावर्तित करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो आपके कह रहा है क्या फोटो फॉस्फोराइलेशन एज, यानी कि फोटो फॉस्फोराइलेशन है प्रकाश फास्फोरिलीकरण है। भाई आपके क्या है प्रकाश फास्फोरिलीकरण क्या होता है कि लाइट जो है उसकी प्रेजेंस में एटीपी का क्या होना फॉर्मेशन होना, एटीपी का production in the presence of light आपके कहलाता है क्या फोटो फॉस्फोराइलेशन। तो ये लाइट पे तो आपके क्या होता है डिपेंड होता है, लेकिन O2 जो है उस पे आपके क्या होता है इंडिपेंडेंट। तो यहां आपके हो जाएगा लाइट डिपेंडेंट एंड O2 आपके क्या है इंडिपेंडेंट। ठीक है, नेक्स्ट अगर अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है डिफरेंस किसमें C3 और C4 plants में। तो difference in between the C3 and C4 plant is that, ठीक है, ये आपके क्या है sorry difference in between the C3 and C4 cycle is, C3 तथा C4 चक्र में अंतर है कि C3 cycle RUBP while C4 cycle PEP acceptor of CO2, बिल्कुल सही है। यहाँ पांच कार्बन युक्त RUBP CO2 का प्राथमिक ग्राही होता है, जबकि वहां C4 चक्र में आपके तीन कार्बन युक्त कौन होता है PEP. C3 cycle completed in mesophyll tissue while C4 cycle completed in bundle sheath and आपके mesophyll tissue। सही है, तो ये आपके C3 cycle complete होता है आपके मीजोफिल टिश्यू में, जबकि C4 cycle जो है वो दोनों में आपके कंप्लीट होने के लिए दोनों चीजें बंडल शीथ और मीजोफिल टिश्यू होना आपके क्या है जरूरी है। इन C3 cycle यहां आपके क्या होगा decarboxylation is not takes place while C4 cycle decarboxylation is takes place. भाई C4 cycle में आपके क्या होता है डीकार्बोक्सिलेशन होता है, तो आंसर आपके आ जाएगा क्या फोर्थ। ये सारे स्टेटमेंट जो हैं, तीनों स्टेटमेंट जो हैं वो आपके क्या हैं सही हैं।
नेक्स्ट अपन बढ़े 140 की तरफ, तो 140 में आपके क्या करा है, साइक्लिक जो भी आपके क्या है फोस्फोराइलेशन जो है, चक्रीय फास्फोरिलीकरण जो है वो आपके क्या उत्पन्न करेगा, एटीपी एंड एनएडीपीएच2 ना, एनएडीपीएच2 ना, केवल और केवल यहाँ प्रोड्यूस होती है आपके क्या एटीपी। तो चक्रीय फॉस्फोरिलीकरण से उत्पन्न होगा केवल और केवल आपके क्या एटीपी। नेक्स्ट अगर अपन क्वेश्चन पे बढ़े तो कह रहा है if CO2 concentration is increase up to 0.05% the rate of photosynthesis, यदि CO2 की सांद्रता को 0.05% तक बढ़ाया जाता है तो प्रकाश संश्लेषण की दर कम समय के लिए क्या होगी, बढ़ेगी। उसके बाद टॉक्सिसिटी जनरेट होने के कारण यहाँ फोटोसिंथेसिस की रेट जो है वो आपके क्या हो जाती है, घट जाती है। तो मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर जो है इसमें आपके क्या हो जाएगा, second, increase for short time. Short time के लिए आपके क्या होगी, इंक्रीज होगी। तो यहाँ कौन चला जाएगा, सेकंड। फिर देखो आपसे मैच the column करवा रहा है ये, यानी कि कौन सा जो है, कौन सा रॉन्गली मैच्ड है। पेप कार्बोक्सिलेज जो है वो आपके किसमें मिलेगा, मीजोफिल सेल्स में, ठीक है। ब्लैकमॉन ने लॉ ऑफ लिमिटिंग फैक्टर्स दिया, ठीक है। सॉर्गम क्रेंज एनाटॉमी ये भी ठीक है। पीएस फर्स्ट जो है इसमें पी छह सौ अस्सी नहीं होता, क्या होता है, पी सात सौ। तो रॉन्ग आपके हो जाएगा कौन सा, फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन बढ़े तो नेक्स्ट में आपके कह रहा है, देखो अच्छा क्वेश्चन है, आपको ढंग से आता ही है। देखो अगर अपन बात करें किसकी, मक्का, मक्का क्या है, सी फोर प्लांट, तो यहां आपके सी थ्री और सी फोर दोनों साइकिल होंगे। तो अगर अपन बात करें वन सी ओ टू की, तो आपके क्या है, दो एटीपी तो आपको किसमें चाहिए, रिडक्शन में, एक एटीपी आपको चाहिए रीजनरेशन में, ये दोनों किसमें जाएंगी, सी थ्री साइकिल में, जबकि दो एटीपी आपको चाहिए किसमें, सी फोर साइकिल में, किसमें चाहिए, सी फोर साइकिल में। तो टोटल आपके कितनी हो गई, पांच एटीपी, कितनी हो गई, पांच एटीपी। टोटल जो है वो आपके कितनी आ गई, पांच एटीपी एक CO2 में। तो आपके कितनी, छह CO2 के, सर, के आपके क्या है, छह CO2 जो है उनसे एक हेक्सोज शर्करा का क्या होगा, निर्माण होगा, यानी कि एक हेक्सोज जो है, वन हेक्सोज में आपके कितनी हो जाएंगी, फाइव इंटू सिक्स यानी कि थर्टी एटीपी, जबकि आपके कितने टू एन ए डी एच two यहाँ आपके क्या होते हैं, यूज होते हैं एक CO2 के फिक्सेशन में। तो यहाँ आप क्या कहोगे, six into two N A D H two, तो कितने आ जाएंगे, बारह एन ए डी एच two, क्या आ जाएंगे, बारह एन ए डी एच two. तो यहाँ आप अगर इनको सिक्स से इंटू करोगे, क्योंकि छह मॉलिक्यूल बनवा रहा है आपसे, तो यहाँ आप क्या आ जाएगा वन एट टू, और इसको वापस सिक्स से इंटू करोगे तो आप क्या आ जाएगा कितना, सेवेंटी टू। तो यहाँ आपके आंसर हो जाएगा वन एटी और आपके क्या सेवेंटी टू। एकदम एनसीईआरटी बेस्ड आपके क्या है बेटा, पेपर है, बहुत अच्छा सा NEET लेवल का आपके क्या है, पेपर है।
Carbon dioxide join the photosynthetic pathway. Carbon dioxide प्रकाश संश्लेषी पथ में कहां जुड़ती है? तो ये आपकी कहां जुड़ती है बेटा? डार्क रिएक्शन में, ठीक है, डार्क रिएक्शन में ये आपकी क्या होती है? अटैच होती है। उसके बाद है प्रकाश संश्लेषण के लिए सक्रिय विकिरण की परास है। Photosynthetically active radiation is represented by the range of wavelength. तो कौन सी वेवलेंथ की रेंज के लिए आपके ये होगा बताओ, कौन सी रेंज आएगी? 400 से 700। कौन सी आएगी बेटा? 400 से 700। इस रेंज को अपन कह देते हैं क्या? PAR, ठीक है। नेक्स्ट अपन बढ़े तो फिर आपके क्या है नेक्स्ट की अगर अपन बात करें तो how many quanta are required to release one molecule of CO2 and produce one molecule of O2 in green plants। देखो इसको अपन कहते हैं एक O2 जो भी मॉलिक्यूल है उसके रिलीज के लिए जितने लाइट जो है उसके क्वांटा रिक्वायर्ड रहते हैं उनको अपन कहते हैं क्वांटम रिक्वायरमेंट। तो एक क्वांटम रिक्वायरमेंट जो है वो प्लांट की आपकी कितनी होती है? 8 क्वांटा। तो यहां आपके कितने लगेंगे? 8 क्वांटा। तो कितने हो जाएंगे? 8 क्वांटा। इसको अपन क्या कहते हैं? क्वांटम रिक्वायरमेंट। क्या बोलते हो इसको आप? Quantum requirement. Next questions की अपन बात करें तो आपके है क्या? Stroma is the ground matrix of, किसका ग्राउंड मैट्रिक्स है स्ट्रोमा? क्लोरोप्लास्ट का। किसका है बेटा? क्लोरोप्लास्ट का आपकी क्या है? ग्राउंड मैट्रिक्स है, ठीक है। तो स्ट्रोमा अधात्री, अधात्री है किसकी में? हरित लवक में। इसके बाद आप बात करोगे किसकी? प्रकाश संश्लेषण के दौरान ड्यूरिंग फोटोसिंथेसिस। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। देखो आप क्या कह रहे हो, यहां क्या बनता है? CO2 से आपके क्या बनेगा? C6H12O6। क्या बनेगा? C6H12O6। तो इसका तो आपके क्या हुआ है? रिडक्शन। जबकि आपके काय का वाटर जो है H2O जो है उससे आपके क्या बनती है? O2। तो इसका आपके क्या हुआ है? ऑक्सीडेशन, ठीक है। तो यहां आप कह दोगे क्या? Carbon dioxide get reduced and water आपके क्या हुआ है? ऑक्सीडाइज्ड। तो आप क्या कहोगे? कार्बन डाइऑक्साइड गेट CO2 आपके क्या हुई है? अपचयित हुई है, और H2O आपके क्या हुआ है? ऑक्सीकृत हुआ है। सही बात है। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो देखो आपके क्या कह रहा है, tropical plants like sugar cane show high efficiency of CO2 fixation because of. उष्णकटिबंधीय पादप जैसे गन्ना CO2 स्थिरीकरण अधिक प्रदर्शित करते हैं क्योंकि इनमें आपके क्या होता है? C4 cycle होता है, और C4 cycle को अपन क्या बोल देते हैं, और C4 cycle को और क्या कहा जाता है बोलो? C4 cycle को आपके कहा जाएगा क्या? हैच एंड स्लैक चक्र। भाई आपके क्या है? CO2 स्थिरीकरण अधिक प्रदर्शित करते हैं क्योंकि ये रखते हैं क्या? हैच एंड स्लैक चक्र, ठीक है। इनमें आपके है क्या? हैच और स्लैक चक्र। फिर है 150, the biochemical objectives of PS first H2। PS first का जैव रासायनिक उद्देश्य जो है वो आपके क्या है? PS first पे आपके क्या होता है बताओ? NADPH रिडक्टेज आपके क्या होता है, एंजाइम होता है जो इसमें एक H को जोड़ के इसको आपके क्या में NADPH में आपके क्या करता है, कन्वर्ट करता है। तो यहाँ रिडक्शन हो रहा है आपके किसका, NADPH का। तो यहाँ आपके NADP जो है इसका आपके क्या है, रिडक्शन होगा। यही इसका बायोकेमिकल आपके क्या है, पर्पज है। Photosynthesis of water result in the release of, जल के प्रकाश अपघटन के दौरान परिणाम स्वरूप आपके क्या मुक्त होता है, तो H2O टूटेगा तो इलेक्ट्रॉन्स भी निकलेंगे, प्रोटॉन्स भी निकलेंगे और क्या निकलेगी, ऑक्सीजन। तो यहां मुक्त आपके होगा कौन, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन एंड O2। तो यहां आपके निकलेगी क्या, H plus, इलेक्ट्रॉन और आपके क्या निकलेंगे, O2। ठीक है बेटा, नेक्स्ट अपन बात करें तो है the process that makes important difference between the C3 and C4 plants. C3 व C4 पादपों के मध्य महत्वपूर्ण अंतर करने वाला प्रक्रम क्या है? जो भी रुबिस्को साइट है उसमें C4 plants में ऑलवेज रुबिस्को साइट पे CO2 का कंसंट्रेशन जो है वो आपके क्या बना रहता है, हाई बना रहता है। और CO2 का कंसंट्रेशन अगर हाई बना रहता है तो यहाँ फोटो रेस्पिरेशन नहीं होता, जबकि C3 plants जो हैं वो फोटो रेस्पिरेशन आपके क्या करते हैं, शो करते हैं। तो इनमें मेन डिफरेंस जो आएगा वो आपके किसका है, फोटो रेस्पिरेशन का। भाई आपके मेन जो आपके डिफरेंस है वो आपके किसका है, फोटो रेस्पिरेशन का। यहां से ये रहा, a process that makes important difference between the C3 and C4 plants। तो ये आपके मेन डिफरेंस जो है वो बेटा आपके काय का है, फोटो रेस्पिरेशन का। तो यहाँ आंसर जो आ जाएगा वो आपके क्या है, फोटो रेस्पिरेशन। नेक्स्ट जो है number of carbon in primary of, देखो C3 और C4 plants में आपके क्या है, प्राइमरी CO2 acceptor पूछ रहा है। तो C3 में तो आपके कौन होता है, RUBP। कौन, RUBP। कितने कार्बन कंटेनिंग है, 5 कार्बन कंटेनिंग, जिसको अपन कहते हैं क्या, राइबुलोज बिसफॉस्फेट। जबकि अपन बात करें किसमें, C4 plant में, तो यहां आपके होता है कौन, पैप, फॉस्फोइनॉल पाइरुवेट। ठीक है, तो यहां आपके आ जाएगा 5 और 3, तो कितना है, 5 और 3। यहां है what is the number of ATP utilization steps, अभी बताया था आपको। अगर अपन बात करें रिडक्शन में तब तो एटीपी कितने काम आएंगे, रिडक्शन जो है उसमें तो आपके काम आते हैं कितने, 2 एटीपी। जबकि आपके रीजनरेशन जो है इसमें काम आएगा 1 एटीपी, इसमें काम आएगा 1 एटीपी। तो यहां आपके काम आ जाएंगे कितने, what is the utilization regeneration, regeneration में 1 लगेगा और रिडक्शन में आपके कितने लगेंगे, 2। तो आंसर यहां आपके हो जाएगा क्या, थर्ड।
फिर है which of the following is a growth inhibitor as well as growth promoter. निम्न में से कौन सा एक वृद्धि संदमक के साथ साथ वृद्धि प्रेरक भी है? तो इन दोनों कैटेगरीज में आपके फिट बेटा कौन होता है? आपको अच्छी तरह पता है कौन होता है, इथाइलिन। तो आपके आंसर आ जाएगा क्या? इथाइलिन। ठीक है, क्या आंसर हो जाएगा? इथाइलिन। फिर आप कहोगे gibberellic acid induce flowering in some, किसमें करता है? ये आपके एलडीपी में आपके क्या करता है? फ्लावरिंग करता है। किसमें? शॉर्ट डे कंडीशन में। तो आप क्या कहोगे? LDP under short day condition, लघु दिवस पादप में कहा? एलडीपी में। लघु दिवस अवस्था में किसमें करता है? एलडीपी में। तो कौन सा आंसर हो जाएगा आपके? सेकंड। कौन सा आ जाएगा? Second, LDP under short day conditions. Next अपन बात करें growth in plants is measured by the increase in, पादपों में वृद्धि किसकी बढ़ोतरी द्वारा मापी जाती है? फ्रेश वेट से भी मापते हो, ड्राई वेट से भी मांगते हो, मापते हो, लेंथ, एरिया, वॉल्यूम से भी मापते हो और सेल के नंबर से भी मापते हो। तो यहाँ आपके क्या आ जाएगा? वन, टू, थ्री और फोर, यानी कि आपके सारे के सारे से आप मेजर कर सकते हो किसको? ग्रोथ को। तो कौन सा आंसर हो जाएगा? फोर्थ। नेक्स्ट जो है वो है curve showing the effectiveness of different wavelength of light in photosynthesis was first given by Engelmann using all except. Engelmann ने प्रकाश संश्लेषण में प्रकाश की विभिन्न तरंग दैर्ध्य के प्रभाव का वक्र सर्वप्रथम दिया, जिसमें एक को छोड़कर फिलामेंटस ग्रीन एल्गी भी इन्होंने ली थी, जिसका नाम था आपके क्या? क्लेडोफोरा। तो फर्स्ट आपके क्या है? सही है। एक कोशिकीय हरी शैवाल क्लोरेला नहीं ली थी, वायवीय जीवाणु का निलंबन लिया था, प्रकाश को उसके घटकों से अलग करने के लिए प्रिज्म जो है इसका भी आपके क्या किया था? उपयोग किया था। फिलामेंटस ग्रीन एल्गी क्लेडोफोरा ली थी, यूनिसेलुलर ग्रीन एल्गी क्लोरेला आपके नहीं ली, सस्पेंशन ऑफ एरोबिक बैक्टीरिया भी लिया, prism to split the light in its components ये भी आपके क्या किया था? लिया था। तो आंसर आपके कौन सा हो जाएगा? सेकंड। इसका इन्होंने यूज नहीं किया था। फिर है आपके क्या? Richmond Legg effect is due to. Richmond Legg प्रभाव किसके द्वारा होता है? ये आपके सेनेसेंस जो है, एजिंग जो है, उसमें आपके क्या करता है? डिले करता है। और ये काम आपके करता है कौन? रिचमंड लेग इफेक्ट जो आता है वो आपके किससे आता है? साइटोकाइनिन से। तो यहाँ आंसर जो चला जाएगा वो आपके क्या है? साइटोकाइनिन। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो फिर है आपके कैल्विन पथ पाया जाता है, यानी कि आपके क्या है? कैल्विन पथ। सी थ्री साइकिल, जितने भी ग्रीन प्लांट है, चाहे सी फोर प्लांट हो, सी थ्री प्लांट हो, सब में कैल्विन चक्र जो है वो आपके क्या रहता है? प्रेजेंट रहता है। तो इसमें आपके आ जाएगा क्या? ऑल फोटोसिंथेटिक प्लांट्स। किसमें मिलेगा ये आपको? ऑल फोटोसिंथेटिक प्लांट्स में, आर की बैक्टीरिया में बेटा नहीं होगा।
नेक्स्ट अपन बात करें तो देखो which of the following is not concern by rubisco, निम्न में से कौन सा रूबिस्को से संबंधित नहीं है? It have both oxygenase and carboxylase activity, सही है, यह कार्बोक्सिलेज तथा ऑक्सीजनेज दोनों सक्रियता दर्शाता है। Occurs in abundant amount in nature, प्रकृति में प्रचुर मात्रा में प्राप्त होता है, ठीक है। Mg plus two is activator of it, Mg plus two इसका सक्रियक है। It has greater affinity with oxygen, ये आपकी रॉन्ग है, ऑक्सीजन के साथ ये ग्रेटर एफिनिटी शो नहीं करता, तो फोर्थ जो है वो इसका आपके क्या हो जाएगा, रॉन्ग, ठीक है। नेक्स्ट अपन बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़े तो देखो क्या कहोगे, in given figure correctly identify A B and C. दिए गए चित्र में ए बी तथा सी को सही पहचानिए। तो इसकी सही पहचान आप करोगे तो देखो आप क्या कहोगे, ए जो है वो तो आपके क्या है, लाइट, क्या हो जाएगी ए लाइट, ये तो आपके क्या है, लाइट। अगर इसकी बात करें तो ये आपके क्या है, पी सात सौ। सी जो है वो आपके क्या है भाई, बी जो है वो आपके क्या हो जाएगी, पी सात सौ। सी जो है वो एनसीईआरटी ने आपको दे रखा है क्या, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर, ठीक है। सी जो है वो आपके क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर। तो इसका आंसर जो है वो आपके क्या हो जाएगा बेटा, अगर इसकी बात करें तो अपन सेकंड, क्या आंसर आ जाएगा इसका, सेकंड, ठीक है। नेक्स्ट आप कहोगे, हाँ बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके, नेक्स्ट क्वेश्चन अपन बात कर रहे हैं किसकी, how many statements are incorrect, यानी कि कितने स्टेटमेंट इनकरेक्ट हैं। C two H four promotes leaf senescence, सही है ये भाई, ये आपकी लीफ सेनेसेंस को आपके क्या करता है, प्रेरित करता है, सही है, दे रखा है एनसीईआरटी में। C two H four speeds the ripening of fruit, सही है। C two H four causes apical hook formation, NCERT ने दिया हुआ है, ये भी एपिकल हुक फॉर्मेशन करता है। C two H four promotes horizontal growth of seedlings and swelling, ये भी सही है। C two H four promotes male flower in cucumber thereby increasing the yield, ये आपके मेल की जगह बेटा आपके क्या होगा, फीमेल, तो ये आपके क्या हो गया है, रॉन्ग। यहाँ मेल की जगह आपके क्या आएगा, फीमेल। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो आपके कह रहा है क्या, फोटोट्रॉपिक कर्वेचर, तो फोटोट्रॉपिक कर्वेचर आते ही photocrop phototropic curvature is the result of uneven distribution of, निम्न में से प्रकाशानुवर्तित वक्रता किसके असमान वितरण का परिणाम है। तो कर्वेचर आपके क्या है, एवेना जो भी कर्वेचर टेस्ट था वो आपके किस पे किया गया था, ऑक्सीजन पे, तो इससे ऑक्सीजन का आपको क्या चला था, पता चला था। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन लें तो which one of the following generally acts as antagonistic of gibberellins. Gibberellin का एंटागोनिस्टिक जो इफेक्ट होता है ये आप अच्छी तरह जानते हो, जो इसके प्रभाव जो होते हैं जिब्रेलिन के, इसके अपोजिट प्रभाव जो है मैक्सिमम जो होंगे वो आपके किसके होते हैं, एबीए के, एब्सिसिक एसिड के। नेक्स्ट अगर अपन बात करें Spraying sugarcane with gibberellins increase the yield by the much as 20 tons per acre GA perform it. Gibberellin का गन्ने पर छिड़काव उसकी लब्धि की मात्रा को प्रत्येक एकड़ 20 टन तक आपके क्या कर देता है, बढ़ा देता है। ऐसा जीए किस प्रकार करता है भाई? आपके क्या करता है, जो भी इंटरनोड होती है बेटा उनका आपके क्या कर देता है, इलोंगेशन। तो यहाँ इंटरनोड का आपके क्या हो जाएगा, इलोंगेशन। तो ये काम जो होगा वो आपके किसके द्वारा होगा, इंटरनोड के इलोंगेशन द्वारा। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो देखो आपके क्या आएगा, Which pair is wrongly matched, कौन सा पेयर जो है वो रॉन्गली मैच्ड है। तो इन पेयर्स को आप देखें, bundle sheath cell, thick wall and absence of intercellular space बिल्कुल सही है। Mesophyll cells of C C four plant, agranal chloroplast, C four पौधा पौधों की पर्ण मध्योतक कोशिकाएं, ग्रेना रहित लवक, ये आपके क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। One CO two fixation in algae, तीन एटीपी, भाई आपके दो एटीपी तो इसमें रिडक्शन में और एक एटीपी रीजनरेशन में, और दो एनएडीएच2 आपके लगते हैं काय में, रिडक्शन में। तो ये भी आपके क्या है, ठीक है, ये भी आपके क्या है, ठीक है। Photo respiration high concentration of O2 पे होता है, ये भी आपके क्या है, ठीक है। तो आंसर आपके हो जाएगा कौन सा, सेकंड। नेक्स्ट अगर अपन बेटा बात करें तो chemiosmotic theory of ATP synthesis in the chloroplast and mitochondria is based on. क्लोरोप्लास्टों तथा माइटोकॉन्ड्रिया में होने वाले एटीपी संश्लेषण का रसोपरासरणी सिद्धांत किस पर आधारित था? तो ये आधारित था आपके किस पे, प्रोटॉन ग्रेडियंट पे। भाई कोई सा भी आपके क्या है कीमोऑस्मोटिक थ्योरी हो, ये आपके काय पे, प्रोटॉन ग्रेडियंट जो है उस पे आपके क्या रहेगी बेटा, आधारित रहेगी। नेक्स्ट अगर अपन बात करें, if a shoot cuttings is treated with, भाई ऑक्सीजन जो है वो आपके किसके फॉर्मेशन को प्रेरित करता है, रूट के को, और साइटोकाइनिन जो है वो सूट फॉर्मेशन को आपके क्या करता है, इंड्यूस करता है। तो यहाँ आपके क्या जाएगा, रूट प्रोडक्शन, क्या जाएगा, root production. Photo respiration also called C two cycle. भाई आपके क्या है, फोटो रेस्पिरेशन को अपन सी टू साइकिल क्यों कहते हैं, क्योंकि यहाँ टू कार्बन कंटेनिंग आपके कौन बनता है, ग्लाइकोलेट बनता है, और ग्लाइकोलेट बनता है इसीलिए इसको अपन कहा जाता है क्या, सी टू साइकिल। फिर आप कहोगे in tea plantation and hedge the removal apical but cutting promote branching, this effect cause. भाई आपके बात कर रहे हैं चाय के पादपों तथा बाड़ में सीड्स को काटकर हटाया जाना आपके शाखन को क्या कर देता है, बढ़ा देता है। यह प्रभाव किसके द्वारा क्या किया जाता है, उत्पन्न किया जाता है। देखो आप टिप को उड़ा के इस शीर्षस्थ प्रभाविता को आप क्या कर रहे हो, खत्म कर रहे हो, और शीर्षस्थ प्रभाविता को खत्म करने का काम जो है वो आपके किसका होता है, साइटोकाइनिन का। किसका होता है, साइटोकाइनिन का। नेक्स्ट अगर अपन चलें तो initially embryo plants represents which type of growth. Initially आपकी कौन से टाइप की ग्रोथ होती है आपके इसमें? एक्सपोनेंशियल आपकी क्या होती है? ग्रोथ होती है। One two two, two two four, two four two आपके एट, सारी सेल्स जो हैं वो आपके कैसी होती हैं? मेरिस्टेमेटिक। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो देखो साइंटिस्ट हैं, इनको आपको सी डार्विन और आपके एफ डार्विन, ये दोनों आपके बताओ किससे रिलेटेड हैं? ऑक्सीजन से। तो फर्स्ट जो है इसका आपके क्या हो जाएगा? डी। मिलर और स्कुक जो है वो आपके रिलेटेड हैं साइटोकाइनिन से, तो इसका आपके आ जाएगा ए। कॉजिन्स जो हैं वो आपके रिलेटेड हैं आपके कैसे? इथाइलिन यानी कि सी टू एच फोर, तो यहाँ आपके आ जाएगा सी। और कुरोसावा जो है वो आपके जी ए से क्या है? रिलेटेड है, तो यहाँ आपके आ जाएगा ई। डी ए सी ई, तो आपके कौन सा हो गया? फर्स्ट आपके क्या हो जाएगा आंसर। नेक्स्ट अगर बेटा अपन बात करें तो देखो वापस अच्छा सा एक question plant growth and regulators का, which one of the following pair is not correctly matched. निम्न में से कौन सा जोड़ा सही नहीं मिला हुआ है? I A A cell wall elongation बिल्कुल करवाएगा, एब्सिसिक एसिड स्टोमेटा को क्लोजर बिल्कुल करवाएगा, जिब्रेलिक एसिड लीफ फॉल को इंड्यूस नहीं करता, तो ये आपके क्या है? रॉन्ग मिलाया हुआ है। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो आपके क्या है? Two synthetic photo hormones that are often employed for inducing flowering in litchi and pineapple are. ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है बेटा। लीची में आपके फ्लावरिंग को जो इंड्यूस करते हैं वो आपके करते हैं एन ए ए और टू फोर डी, तो क्या क्या आ जाएगा? एन ए ए और टू फोर डी। फिर है आपके which of the following plant hormone is incorrectly paired with its functions. निम्न में से कौन सा पादप हार्मोन अपने कार्य के साथ सुमेलित है? ऑक्सिन एपिकल डोमिनेंस लाएगा, बिल्कुल सही है। Abscisic acid regulation of stomatal movement, ये भी सही है। साइटोकाइनिन आपके क्या है? डिले करेगा किसमें? सेनेसेंस में, बिल्कुल सही है। Gibberellin promotion of bud and seed dormancy, gibberellin कलिका और बीज की प्रसुप्तता का प्रेरण, तो ये आपके एकदम क्या हो गया? रॉन्ग हो गया। जिब्रेलिन कभी भी आपके डॉर्मेंसी को इंड्यूस नहीं करता, तो आंसर आपके आ जाएगा कौन सा? फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा अपन देखते हैं क्या, रिचमंड लैग इफेक्ट, यहाँ आपके क्या है? एजिंग में ये आपके क्या करवाता है? डिले करवाता है, और ये काम जो आपके होता है रिचमंड लैग इफेक्ट को दिखाने का, ये आपके किसका है? साइटोकाइनिन का। तो यहाँ आंसर जो है वो आपके क्या हो जाएगा? साइटोकाइनिन। इसके बाद में फिर आप बात करोगे काय की, the correct sequence of sites organelle in the process of photorespiration. देखो फोटोरेस्पिरेशन आपके किस किस के द्वारा परफॉर्म किया जाता है बेटा? एक तो आपके होगा कौन? क्लोरोप्लास्ट, दूसरा आपके होगा क्या, माइटोकॉन्ड्रिया, और तीसरा जो है वो आपके होगा कौन, पेरोक्सिसोम। तीसरा आपके क्या हो जाएगा, पेरोक्सिसोम। क्लोरोप्लास्ट, पेरोक्सिसोम और आपके क्या आ जाएगा, माइटोकॉन्ड्रिया। फिर है आपके सेलेक्ट मिसमैच पेयर, गलत आपके काय को युग्म को क्या कीजिए, सुमेलित। एक क्वेश्चन 179 आप देखें, देखो the factor which is not limiting in general conditions of photosynthesis is, सामान्य परिस्थितियों में प्रकाश संश्लेषण के लिए कौन सा घटक सीमाकारी नहीं है? तो जनरली आपकी क्लोरोफिल कभी भी आपके क्या है, सीमाकारी कारक नहीं होता, ठीक है, सामान्य परिस्थितियों में। नेक्स्ट आप कहोगे सेलेक्ट the mismatch pair, तो ये आपको साफ ही दिख रहा है कि इथाइलिन स्कुग इटैल, इथाइलिन जो है उससे स्कुग जो है वो आपके कॉजिन्स रिलेटेड थे, स्कुग रिलेटेड जो है वो आपके किससे हैं बताओ, स्कुग आपके रिलेटेड रहेंगे किससे, साइटोकाइनिन से। किससे रिलेटेड है, साइटोकाइनिन से। तो बेटा ये आपके क्या था, इंपॉर्टेंट एक अच्छा सा आपके क्या है पेपर था, जो कि आपके क्या रहा, एनसीईआरटी बेस्ड रहा। कोई भी आपके वैसे तो इसमें आपको दिक्कत हुई नहीं होगी, लेकिन फिर भी कोई भी छोटी मोटी दिक्कत हुई है तो आपने सॉल्यूशन के माध्यम से क्या कर लिया, उसको सॉल्व कर लिया। ओके बेटा, thank you. जय CLC, जय जय CLC, जय जय CLC.